MOTIVATIONAL KIDS TALES ब्रह्मांड पर अपनी चाप छोड़ने के लिए द्रढ संकल्पित होकर वह अपनी पूरीक शमता को उजागर करने और अपनी प्रतिभा से अंधेरे को रौशन करने की खोज में निकल पड़ी जैसे ही स्टेला ने ब्रह्मांड की यात्रा की उसे सभी आकृतियों और आकारों के सितारों का सामना करना पड़ा जिन में से प्रत्येक अपनी अनूठी रौशनी बिखेर रहा था रास्ते में उसने द्रढ़ता, लचीलापन और स्वयम पर विश्वास करने की शक्ती के बारे में मूल्यवान सबक सीखे लेकिन अपने सर्वोत्तम प्रयासों के बावजूद स्टेला को उतनी चमकने के लिए संघर्ष करना पड़ा जितनी उसने आशा की थी उसके मन में संदेह घर कर गया और वह सोचने लगी कि क्या वह कभी अपना भाग्य पूरा कर पाएगी एक रात आकाश गंगा में घूमते हुए स्टेला अंधेरे में ढके एक दूर के ग्रह पर ठोकर खाई ग्रह के निवासी चाया के बीच गर्मी और रोशनी की तलाश में एक साथ इकठे हो गए थे करुणा से भरी स्टेला जानती थी कि उसे क्या करना है हर शक्ती और द्रढ संकल्प के साथ उसने अपनी आंतरिक रोशनी को बाहर निकाला और ग्रह को एक उज्ज्वल चमक से भर दिया जैसे ही अंधेरा छट गया और ग्रह स्टेला की चमक में नहा गया निवासी अपने आश्रेयों से बाहर आ गए उनके चेहरे आश्चर्य और कृतज्यता से चमक उठे उन्होंने तारों से जगमगाते आकाश के नीचे नृत्य किया और हसे उस नई रोशनी का जश्न मनाया जो उनकी दुनिया में आशा और खुशी लेकर आई थी उस पल में स्टेला को एहसास हुआ कि सच्ची प्रतिभा सबसे अधिक चमकने या दूसरों को मात देने से नहीं आती ये भीतर से आया है अपनी अनूठी रोशनी को अपनाने और इसे दुनिया के साथ साज़ा करने के साहस से नए आत्म विश्वास और उद्देश्य के साथ स्टेला ने ब्रह्मांड के माध्यम से अपनी यात्रा जारी रखी जहां भी वह गई अंधेरे को रोशन किया और गर्म जोशी और प्यार फैलाया और यद्यपी वह ब्रह्मांड के विशाल विस्तार में एक छोटा तारा रही होगी उसकी रोशनी उज्जवल और शाश्वत जलती रही जो उसकी चमक को देखने वाले सभी के लिए आशा की किरण थी